Hello everyone, welcome to English education. I am Pooja Baliyan, your English teacher. और आज हम पढ़ने वाले हैं सेवन्थ क्लास का चैप्टर नंबर टू और चैप्टर का नाम है a brave shepherd boy. Shepherd होते हैं जो चरवाहे होते हैं, यानी कि जो भेड़ बकरियों या गाय भैंसों को चराते हैं, उनको कहा जाता है शेपर्ड। तो ये जो एक कहानी है एक शेपर्ड बॉय की है जो बहुत बहादुर होता है। तो इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं हम सबसे पहले कि आप चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं और क्या इसकी मोरल है। A fearless person can overcome all difficulties. जो एक फियरलेस पर्सन होता है, यानी कि जो निडर व्यक्ति होता है, वो सभी मुसीबतों पर जीत हासिल कर लेता है। कितनी भी मुसीबतें हों उसके सामने वो जीत हासिल कर लेता है। इन दिस लेसन, इस लेसन में you will read about a boy. इस लेसन में आप एक लड़के के बारे में पढ़ोगे who is not afraid of anything, जो किसी चीज़ से नहीं डरता डरता है। And kills a giant, giant means दानव, एक राक्षस, और एक राक्षस को मार देता है। तो स्टार्ट करते हैं हम चैप्टर को। There was a there was a farmer, एक किसान था। He was very poor, वह बहुत गरीब था। He lived in Israel, वो इज़राइल में रहता था विद हिज फैमिली, अपने परिवार के साथ। He had four sons, उसके चार बेटे थे। They all were very brave and honest, वो सभी जो हैं बहुत बहादुर और ईमानदार थे। उसके बेटे बहुत ईमानदार और बहादुर थे। The three elder son served in the king's army while David, उसके जो बड़े तीन बेटे थे वो राजा की आर्मी में सेवा देते थे, यानी कि वहाँ पर काम करते थे। जबकि जो डेविड था, द यंगेस्ट वन, जो सबसे छोटा था, लिव्ड विद हिज पेरेंट्स, वो अपने पेरेंट्स के साथ रहता था। Young young David was very brave, जो छोटा डेविड था वो बहुत बहादुर था। He was interested in becoming a soldier, उसे भी इंटरेस्ट था कि वो एक सोल्जर बने। And joining the king's army, और किंग की जो आर्मी थी उसे ज्वाइन करने में वो इंटरेस्टेड था। बट हिज फादर वांटेड, लेकिन जो उसके पिता थे वो चाहते थे him to stay at home and look after his sheep, वो चाहते थे कि वो घर पर ही रहे और जो उनकी भेड़ें थी उनकी देखभाल करें। देखिए जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हो।
एवरी डे, हर दिन, David took their sheep on the hills for grazing. Grazing means होता है चरने के लिए। तो डेविड जो है, जो उनकी भेड़ें थी उसको पहा-, उनको पहाड़ियों पर ले जाता था चरने के लिए, चराने के लिए। There were many wild animals in the forest nearby. जो आसपास का जंगल था वहाँ पर बहुत सारे जंगली जानवर, विल्ड एनिमल्स में जंगली जानवर रहते थे। So David had to remain alert. Alert means सावधान। इसलिए जो डेविड था वो हमेशा सावधान रहता था। While the sheep were on the graze, जब जो भेड़ चरती थी, जो भेड़ें थी वो वहाँ पर चरती थी तो वो बहुत ही अलर्ट रहता था। He would search for flat round stone along the river bank and put them in his bag. अब जब भेड़ें चरती रहती थी तो, अ, जो डेविड था वो क्या करता था, सर्च करता रहता था। जो फ्लैट लैंड थी वहाँ पर वो सर्च करता रहता था। क्या, स्टोन्स, जो पत्थर थे, राउंड स्टोन, गोल पत्थर थे, उन्हें सर्च करता रहता था नदी के किनारे पर और उन्हें अपने बैग में रख लेता था। <clears throat> Whenever a hungry wolf came to kill the sheep, जब कभी जो एक भूखा भेड़िया होता था वो उसकी भे-, उसकी भेड़ों को मारने के लिए आता था, David would take out a stone from his bag. तो डेविड क्या करता था, एक स्टोन को अपने बैग से निकाल लेता था and put it in his sling. Sling का मतलब होता है गुलेल, और वो उस पत्थर को अपनी स्लिंग में, अपनी गुलेल में रख लेता था। He whirled the sling above his head. अब वो गुलेल को जो है अपने सिर के ऊपर से घुमाता था, यानी कि ऊपर, व्रिल मीन्स होता है घुमावदार, घुमाना, तो वो उसे अपने सिर के ऊपर से घुमाता था। And the stone flew from it through the air and hit the wild beast between the eyes and killed it. Beast यहाँ पर भेड़िए को कहा गया है। तो क्या कह रहे हैं कि वो क्या करता था, अपने सिर के ऊपर से अपनी गुलेल को घुमाता था, उसमें पत्थर रखता था और हवा में के बीच उस स्लिंग को छोड़ देता था। जो पत्थर होता था वो जाता है, जाता था घूमकर, और क्या होता था, हिट the wild beast, और उस जंगली जो वो बीस्ट था, दानव की तरह दिखाई देता था। एक जब एक जानवर दूसरे जानवर को मारता तो, तो वो दानव ही हो जाता है। तो वो कहता था कि उसको मारता था, कहाँ पर मारता था, बिटवीन the eyes, उसकी आँखों के बीच में, एंड किल्ड it, और उसे मार गिराता था वो। Then he always ran to it and cut off its head and took the skin home. और फिर वो क्या करता था, हमेशा जो है उसे पकड़ लेता था भागकर, कट ऑफ his head, उसके सिर को काट देता था, and took his skin home, और उसकी स्किन को, जिस भी जानवर को वो मारता था उसको घर ले जाता था। आगे देखते हैं। One day his father called him, एक दिन उसके पिता ने उसे बुलाया और क्या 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 कहा, Philistines, Philistines who are our enemies, जो हमारे शत्रु हैं, आर मार्चिंग इनटू इजराइल, वो जो है इजराइल पर, अ, धावा बोलने वाले हैं, चढ़ाई कर रहे हैं, मार्चिंग। He said, उन्होंने उसे बताया। गो टू द टाउन, उन्होंने कहा कि तुम्हें जो है टाउन में जाना है, एंड फाइंड योर ब्रदर, अपने ब्रदर्स को ढूंढना है, यानी कि उनके पास जाना है, इन द किंग्स आर्मी, जो किंग की आर्मी में सेवा करते थे वहाँ पर जाना है। Give them this bag of flour, मतलब वो उसे आटा देते हैं गेहूँ का और कहते हैं कि ये जो फ्लोर है ये उन्हें देना है तुम्हें, एंड these letters, और कुछ पत्र देते हैं वो देने हैं, before they go to fight, कि वहाँ पर लड़ाई होने वाली है तो उसे कहते हैं कि ये फ्लोर तुम्हें उन्हें देना है और ये लेटर्स जो हैं उन्हें देने हैं उनकी लड़ाई पर जाने से पहले। Next paragraph, David took the flour and letters. अब जो डेविड है वो उस फ्लोर को और लेटर्स को लेता है। He kept his sling in his pocket, अब वो अपने पॉकेट में अपनी स्लिंग यानी कि गुलेल को भी रख लेता है। And left for the town, और टाउन के लिए निकल जाता है। After walking for many days, कई दिनों तक चलने के बाद, ही रीच्ड देयर, वो वहाँ पर पहुँच जाता है। ही मेट हिज ब्रदर्स, वो अपने भाइयों से मिला, in the king's army and gave them the bag of flour and letters, और वो जो बैग लेकर वो आया था वो उन्हें अपने भाइयों को दे देता है, जिसमें क्या होता है, फ्लोर एंड लेटर्स। तो वो जो है वहाँ पर पहुँचता है कई दिनों के बाद, अपने भाइयों से मिलता है वो जो राजा की आर्मी में थे, और उन्हें वो बैग दे देता है। Next, the soldier of king's army were in great panic because Goliath, देखिए जो सोल्जर्स थे, अ, राजा के, वो बहुत पैनिक थे, यानी कि बहुत डरे हुए थे वो। क्यों? क्योंकि एक गोलिन, गोलियथ नाम का एक दानव था, अ ह्यूज फिलिस्तीन्स जाइंट, जो एक फिलिस्तीन्स जाइंट था, उससे बहुत डरे हुए थे। Was standing in front of their camp, वो कहाँ पर खड़ा हुआ था? उनके कैंप के सामने, यानी कि वो जो सोल्जर्स थे, आर्मी थी किंग की, उनकी, उनके कैंप के सामने खड़ा हुआ था। एंड रोरिंग लाउडली, और तेज़ी से रोर कर रहा था, दहाड़ रहा था। I am गोलेंथ, वो कह रहा था कि मैं गोलेंथ हूँ। He was saying I am the mightiest of all, mightiest means सबसे ताकतवर। और वो क्या कह रहा था? He was saying, वो कह रहा था कि I am the mightiest of all, मैं सबसे ज़्यादा ताकतवर हूँ। I will destroy the land of Israel, वो कह रहा था कि मैं इसराइल की लैंड को नष्ट कर दूंगा, एंड इट्स पीपल, और यहाँ के लोगों को भी। देखिए अब यहाँ आपने देखा कि एक दानव जो है वहाँ पर खड़ा हुआ था और वो इसराइल के लोगों को और लैंड को जो है सामने से चुनौती दे रहा था, कह रहा था कि मैं सबको नष्ट कर दूंगा। Send your beast soldier, best soldier to fight against me. और वो यहाँ पर कहता है कि वो मतलब चुनौती दे रहा था, कह रहा था कि भेजो तुम्हारे जो बेस्ट सोल्जर हैं, सबसे अच्छे सोल्जर हैं फाइट करने के लिए, उन्हें भेजो अगेंस्ट मी, यानी कि वो मुझसे लड़े। And I will kill them all, और वो कह रहा था कि मैं उन सभी को मार दूंगा। Send your bravest soldier along to fight against me and I will kill him too. और वो कहता है कि अपने तुम्हारे जो सबसे ब्रेवेस्ट, सबसे बहादुर सोल्जर्स हैं उन्हें भेजो तुम फाइट करने के लिए मेरे विरुद्ध, और मैं उन्हें भी मार दूंगा। When David heard this, जब डेविड ये सुनता है, he ran to his brother, वो अपने भाइयों के पास भागकर जाता है और क्या कहता है, I shall go to go and fight the giant. वो कहता है कि मैं जाऊंगा और मैं इस दानव से लड़ाई करूंगा। He said, उसने कहा। But his brother only laughed at him, लेकिन जो उसके भाई होते हैं वो केवल उस पर हंसने लगते हैं। Goliath is a mighty giant and you are still a boy. वो क्या कहते हैं कि जो गोलियंथ है वो बहुत ताकतवर दानव है और तुम अभी एक छोटे लड़के हो, तुम तो अभी लड़के हो। They said, उन्होंने कहा, गो बैक, वो क्या कहते हैं, go back home and look after our father sheep. वो उसे कहते हैं कि तुम वापस जाओ और हमारे जो पिता हैं उनकी भेड़ों को देखो, उनकी देखभाल करो। अब देखिए आगे, The king of Israel was also afraid of the giant. अब जो राजा था इज़राइल का वो भी बहुत डरा हुआ था उस दानव से। He had made an announcement, तभी वो एक अनाउंसमेंट करता है that anybody who would kill the Goliath, कि जो कोई भी उस दानव को, गोलियंथ को मारेगा, will marry his daughter, और वो क्या कहता है कि मैं उससे अपनी बेटी की शादी कर दूँगा। I will give him gold and jewels and he will be the richest man Israel in Israel. क्या कहता है कि वो कि मैं उसे क्या दूँगा, गोल्ड दे दूँगा, बहुत सारे ज्वेल्स आभूषण दे दूँगा और वो जो है रिचेस्ट मैन बन जाएगा इसराइल का। ये सारी बातें जो हैं वहाँ पर राजा बोलता है क्योंकि वो भी बहुत डरा हुआ है। When David heard the king's announcement, जब डेविड ने राजा के अनाउंसमेंट को सुना, ही वेंट टू हिम, वह उसके पास गया, एंड आस्क्ड, और पूछा, if he could go and fight the giant, अगर वो वहाँ पे जा सकता है, कि क्या वो वहाँ पे जा सकता है, if question पूछा जा रहा है कि क्या वो वहाँ पे जा सकता है और जाइंट के साथ लड़ सकता है। The king was very surprised, अब राजा ये जो सुनकर बहुत सरप्राइज हुआ, because David was still very young, क्योंकि डेविड अभी बहुत छोटा था, and ever the most courageous man of Israel, वो यहाँ पे इवन है, वो कह रहे हैं कि जो बहुत ही क्रेजियस लोग थे, बहुत साहसी लोग थे, क्रेजियस मीन्स होता है साहसी, जो इज़राइल के सबसे साहसी लोग थे, was not ready to go and fight the giant, वो भी तैयार नहीं थे जाने के लिए और जाइंट से, उस दानव से फाइट करने के लिए। और ये तो बहुत छोटा लड़का है, इसलिए जो राजा है वो बहुत सरप्राइज है। देखिए यहाँ पे आप देख भी सकते हैं कि जाइंट कितना बड़ा है और जो बॉय है वो बहुत स्मॉल है, लेकिन जो ब्रेव लोग होते हैं, अभी आपको ऊपर बताया था वो कि वो हर डिफ़िकल्टी का सामना करते हैं और जीत हासिल करते हैं। देखिए, however the king had no other choice, अब जो राजा था उसके पास और कोई चॉइस ही नहीं थी क्योंकि सबने हाथ अपने खड़े कर दिए थे, सब डरे हुए थे। So he allowed king to go and fight. अब उन्होंने उसने क्या किया, उसने अनुमति दे दी डेविड को जाने के लिए और उससे गोलियंथ से लड़ने के लिए। He gave his own sword to David and said, अब खुद की स्वॉर्ड मीन्स होता है तलवार, अब खुद की तलवार जो है राजा डेविड को देता है और क्या कहा, take this sword and fight with the giant, कि ये तलवार लो और जाइंट के साथ लड़ो। I pray that I pray the, या पिता है, the all mighty, all mighty यहाँ पर कहा गया है भगवान को, जो सबसे ताकतवर होते हैं, फॉर your victory. अब राजा कहता है कि मैं प्रे करूँगा, भगवान से मैं प्रार्थना करूँगा कि जीत तुम्हारी हो। But David refused to accept the sword, लेकिन जो डेविड होता है वो मना कर देता है, तलवार को लेने के लिए वो मना कर देता है। और क्या कहता है, I am a shepherd boy, वो कहता है कि मैं एक शेपर्ड बॉय हूँ, मैं तो एक गडरिया हूँ जो भेड़ों को चराता है। I don't know, मैं नहीं जानता हूँ, how to use a sword, कि मैं नहीं जानता कि तल, एक तलवार को कैसे चलाया जाता है। That shall I do, sorry, what shall I do with it, वो कहता है कि मैं इसके साथ क्या करूँगा, मैं इसका क्या करूँगा। वो देखिए यहाँ पर वो कहता है कि मुझे ये तलवार नहीं चाहिए, वो एक्सेप्ट करने के लिए मना कर देता है। वो कहता है कि मैं तो एक शेपर्ड बॉय हूँ, मुझे तलवार चलाना नहीं आता है और मैं इसका क्या करूँगा। I have my own weapon, weapon means होता है हथियार। तो वो कहता है कि मेरे पास मेरा हथियार है, and I shall fight with it, और वो कहता है कि मैं उसी से लड़ूँगा। ही पोलाइटली रिप्लाइड, वो बहुत ही विनम्रता से उत्तर देता है। Then he took his bag full of round smooth stone, फिर वो अपने बैग को उठाता है जो किससे भरा हुआ है, वो स्टोन से भरा हुआ है। And his sling and went to fight with Goliath. अब वो क्या करता है, अपनी सीलिंग यानी कि अपनी गुलेल को लेता है और चला जाता है वो फाइट करने के लिए उस गोलियंथ से। देखिए आगे पढ़ते हैं। When the giant saw that a little boy was coming to fight with him, जब जो जाइंट होता है वो दानव होता है, वो देखता है कि एक छोटा लड़का उससे फाइट करने के लिए आ रहा है। He was bemused, वो जो है बहुत मतलब प्रसन्न हो जाता है, खुश होता है। You are a little boy, वो कहता है कि तुम एक छोटे लड़के हो। Why have you come here, तुम यहाँ पर क्यों आए हो। Are not you afraid of me, तुम, तुम्हें मुझसे डर नहीं लगता। गो बैक, वापस जाओ, and hide in your home, और अपने घर में छिप जाओ। ही मॉक्ड, वो उसकी मजाक लेता है, हँसी उड़ाता है उसकी। But David was a brave boy, लेकिन डेविड क्या था, एक बहादुर, एक बहुत बहादुर लड़का था। I have come here to kill you, तो क्या कहता है डेविड जाइंट से कि मैं यहाँ तुम्हें मारने के लिए आया हूँ। Fight with me and kill me if you can, वो क्या कहता है कि मेरे साथ लड़ो और मुझे मारो अगर तुम मार सकते हो। ही चैलेंज the giant, वो चैलेंज करता है जाइंट को, एक चुनौती देता है। The giant became angry, अब जो जाइंट है वो नाराज हो गया। His eyes became red with anger, और उसकी जो आँखें हैं वो गुस्से से लाल हो जाती हैं। The ground shook, shook means होता है हिलना।
As he walked toward David, जैसे ही वो डेविड की तरफ चलता है तो धरती हिलने लगती है। So Israel has sent a boy to fight against me, और क्या कहता है, अच्छा तो इज़राइल ने एक लड़का भेजा है लड़ने के लिए मेरे विरुद्ध। तो ये बात करते हुए आगे जाता है और धरती हिलती रहती है जब वो आगे चलता है। और क्या कहता है वो कि अच्छा तो इज़राइल ने एक लड़के को भेजा है मेरे विरुद्ध लड़ने के लिए। I will cut off your head and give your body to the wild beast, he cried out in anger. वो गुस्से में चिल्लाता है और कहता है कि मैं तुम्हारे सिर को काट दूँगा और विल्ड बीस्ट को, जंगली दानव को तुम्हें उसे दे दूँगा। ये बात डेविड को जायंट कहता है। But David was no coward, लेकिन जो डेविड था वो क्या नहीं था, वो बहुत ब्रेव था, वो हटने वाला नहीं था। ही रिमेंबर्ड गॉड, उसने किसे याद किया, उसने भगवान को याद किया। एंड then said, और फिर कहा, even a little boy of Israel is brave than you. कह रहा है कि भले ही मैं छोटा लड़का हूँ लेकिन मैं तुमसे ज़्यादा ब्रेव हूँ, तुमसे ज़्यादा बहादुर हूँ। I am a boy, वो कहता है कि मैं एक लड़का हूँ, but I will cut off your head, लेकिन मैं तुम्हारे सर को काट दूँगा। And throw your body before the wild beast, वो कहता है कि मैं ही तुम्हारे शरीर को विल्ड बीस्ट के पास फेंक दूँगा, के सामने फेंक दूँगा। When Goliath heard this word, जब गोलियंथ इन शब्दों ने इन शब्दों को सुना, he took out his huge sword and run toward the David. अब वो अपनी बड़ी तलवार निकालता है और डेविड की तरफ भागता है। David quickly took a stone out of his bag. David तुरंत क्या करता है, जल्दी से अपने बैग से एक स्टोन को निकालता है। And put it in his sling, और अपनी गुलैल में उसे रखता है। ही विल्ड, विल्ड मीन्स होता है घुमाना, वो उसे घुमाता है किसे, the sling above his head, अपने सिर के ऊपर। And the stone flew through the air, और एयर के बीच से उस स्टोन को फेंक देता है। It hit Goliath between eyes, अब ये कहाँ लगता है, गोलियंथ के, यानी कि वो जो दानव है उसके आँखों के बीच में। And he fell down with a loud cry, और वो जोर से चिल्लाते हुए ज़मीन पर गिर जाता है। David ran forward and snatched snatched the sword from his head यानी कि डेविड जो है उसकी तरफ भागता है आगे की तरफ और उसके हाथ से तलवार को खींच लेता है। Then he cut off the giant's head और फिर वो उस दानव के सिर को काट देता है विद the big sword बड़ी सी तलवार से and carried it with him और उसे उसे मतलब उस दानव को, दानव का जो सिर होता है उसे अपने साथ ले जाता है। When the Philistines saw the dead giant जब जब वो देखते हैं कि वो मर गया है, मरा हुआ देखते हैं उसे they were so panicked that they run away from the battlefield अब वो लड़ने के लिए आए थे, लेकिन वो बहुत पैनिक यानी कि वो बहुत डर जाते हैं, घबरा जाते हैं और वो जो है पीछे भाग जाते हैं युद्ध के मैदान से। देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये कौन है? ये डेविड है और इसने जाइंट के हेड को अपने हाथ में लिए रखा है और ये किंग ऑफ इजराइल है। When the king of Israel heard this news, जब इज़राइल के राजा ने इस न्यूज़ को सुना, he was very glad, वो बहुत प्रसन्न हुए। He at once sent for David, उन्होंने तुरंत डेविड को लाने के लिए भेजा, बुलाया। डेविड केम, डेविड आया to the royal court and bowed before the king. Bowed means होता है झुकना। तो वो रॉयल कोर्ट में आता है, शाही दरबार में आता है और राजा के सामने झुकता है। Then he took out the giant's head out of his bag, और फिर वो जो जाइंट था उसका सिर निकालता है अपने बैग से। And put it at the king's feet, और राजा के पैरों पर उसे रख देता है। The king was so happy that he embraced David David and made him sit beside him. अब राजा बहुत खुश होता है और डेविड से प्रसन्न होकर वो उसे अपने बगल में बिठा लेता है, अपने पास बिठा लेता है। The people of Israel were also very happy. अब जो इज़राइल के लोग थे वो भी बहुत खुश होते हैं because David had saved them from Goliath, क्योंकि डेविड ने उन सभी को उस गोलियंथ नामक जो जाइंट था उससे बचा लिया, उस दानव से उसे उनके जीवन को बचा लिया था। The king kept his promise. अब जो राजा थे उन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो अपनी बेटी की शादी करेंगे, तो अपने प्रॉमिस को रखते हैं, यानी कि अपनी प्रॉमिस उन्हें याद होती है। He married his daughter to the David. अब वो अपनी बेटी की शादी डेविड से कर देते हैं। And gave him a half of his kingdom, उसे उन्हें अपना आधा राज्य भी दे देता दे देते हैं वो। एंड प्लेंटी ऑफ गोल्ड, और बहुत सारा गोल्ड देते हैं और ज्वेल देते हैं, आभूषण देते हैं।
David lived happily with his wife and ruled over his kingdom. अब जो डेविड होता है वो खुशी खुशी अपनी वाइफ के साथ रहता है और वहाँ पर उस राज्य में राज करने लगता है। तो यहाँ पर आपने देखा कि जो ब्रेव होते हैं उनकी कभी हार नहीं होती है, भले ही वो छोटे हों बड़े हों, कोई मैटर नहीं होता है, ठीक है। I hope ये पोएम आपको समझ में आ, I hope ये चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको चैप्टर समझ आ गया है और वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें और अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर, करें। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।